नमस्कार दोस्तों, इलेक्शन ईयर में तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर ने एक घोषणा की है, अनाउंसमेंट की है, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग हैं और गरीब हैं तेलंगाना में, उनको एक लाख रुपए सरकार देगी अपनी तरफ से, सीधा कैश देगी वो लोग जो गरीब हैं और माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते हैं। तो इस फैसले को लेके एक डिबेट स्टार्ट हो गई है, क्या इस प्रकार से केसीआर को यानी तेलंगाना के मुख्यमंत्री को Freebies देनी चाहिए? देनी चाहिए पहली बात, क्या सिर्फ एक सेक्शन को देनी चाहिए? दूसरी बात, इस फैसले के प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं हम डिस्कस करते हैं। देखो, आप भी अपनी जो राय है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ये Freebies देना खास करके इलेक्शन ईयर में कितना सही कितना गलत, इससे देश के लोगों को वास्तव में फायदा होता है या सिर्फ ये घोषणाएं इलेक्शन जीतने के लिए होती हैं। प्रोज क्या है डिसीजन के? गरीबी कम होगी, माइनॉरिटीज कम्युनिटीज के लोग जो गरीब हैं उनको एक लाख रुपए मिलेंगे तो गरीबी कम होगी। कुछ लोग इन पैसों की सहायता से व्यापार करेंगे, व्यापार करेंगे, पैसे कमाएंगे, गरीबी रेखा से ऊपर आएंगे। दूसरा, इंक्लूसिविटी एंड सोशल वेलफेयर, ये पॉइंट दर्शाता है कि सरकार जो है सभी कम्युनिटीज को साथ लेके चलती है, सिर्फ मेजोरिटी पे ध्यान नहीं देती, माइनॉरिटी को भी सरकार साथ में लेके चलती है, माइनॉरिटीज को भी डेवलपमेंट के फ्रूट्स मिले, वो डेवलपमेंट की दौड़ में पीछे ना छूट जाए, इस पर सरकार ध्यान देती है। नेक्स्ट, इससे देखो माइनॉरिटी कम्युनिटीज का इंपावरमेंट होगा। इस पैसे की सहायता से माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग जो हैं, मतलब जो गरीब परिवारों से आते हैं, जो बेनिफिशरी होंगे इस स्कीम के, उनके बच्चे एजुकेशन हासिल कर सकेंगे, अपना इलाज करवा सकेंगे, मतलब वो और ज़्यादा उनके पास में शक्ति आएगी, वो इंपावर्ड महसूस करेंगे। और इसी से मिलता जुलता अगला पॉइंट कि उनको उनके बेसिक अधिकार मिलेंगे इस घोषणा से। लेकिन देखो, इस डिसीजन के ना बहुत सारे कॉन्स भी हैं जिसको लेके तेलंगाना के मुख्यमंत्री का ये डिसीजन क्रिटिसाइज किया जा रहा है। सबसे पहले सिलेक्टिव बेनिफिट, अगर देखो गरीब लोगों को ही चुनना है तो सिर्फ माइनॉरिटी कम्युनिटीज के गरीब लोगों को ही क्यों चुना जाए, मेजोरिटी कम्युनिटी के गरीब लोगों को क्यों छोड़ दिया जाए? गरीब तो गरीब होता है, गरीब का कोई धर्म कोई जाति नहीं होती। नेक्स्ट, बजटरी इंपैक्ट, अभी सिर्फ देखो इलेक्शन जीतने के लिए घोषणा कर दी गई है, कितना खर्चा आएगा कोई अनुमान नहीं, फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ये तो वही वाली बात होगी, अभी इलेक्शन जीतते हैं बाद की बाद में देखेंगे। Next, caste and religion based politics, ये देखो एक प्रकार से ना रिलीजन बेस्ड पॉलिटिक्स है कि कुछ धर्म के लोगों को खुश किया जाए ताकि उनके वोट हासिल हों इलेक्शंस में। इससे ना सोसाइटी में डिविजन्स और ज़्यादा बढ़ती हैं, एक कम्युनिटी का दूसरी कम्युनिटी के बीच में नफरत बढ़ती है कि उनको फायदा पहुंचाया जा रहा है, हमको नहीं पहुंचाया जा रहा है। नेक्स्ट, एज लिमिट एक्सक्लूजन, ये भी बोला गया है कि जो इस स्कीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं ना, उनकी एज 21 से 55 के बीच में होनी चाहिए। क्या 55 से ज़्यादा होने के बाद में वो पर्सन गरीब नहीं रहता?
गरीब की एज थोड़ी ना होती है, मतलब किसी भी एज में कोई पर्सन गरीब हो सकता है। Lack of focus on systemic issues. एक बात बताइए, या तो आप किसी इंसान को मछली पकड़ना सिखा दो या फिर उसको मछली दे दो। अगर उसको आप मछली दोगे तो कुछ दिनों के लिए उसका काम चल जाएगा, बाद में आप हमेशा के लिए तो दे नहीं सकते। सबसे अच्छा तो यही है ना, आप उसको स्किल दो, लेकिन सरकार इस चीज़ पे ध्यान नहीं दे रही है। आज़ादी के 75 वर्ष बाद भी माइनॉरिटीज गरीब क्यों हैं, इस पर सरकार ध्यान नहीं दे रही है। फ्री में चीज़ें देने से गरीबी थोड़ी ना दूर होगी, ये चीज़ें एक खत्म हो जाएंगी। इससे अच्छा आप उनको एजुकेशन दो ताकि उनके पास में स्किल आए और उनकी जॉब लग सके, लेकिन इन चीज़ों पे सरकार ध्यान नहीं देती। लीडर्स का जो विजन है काफ़ी छोटा है, अभी तो सिर्फ एक साल से भी छोटा है कि इलेक्शन जीतें, बाद की बाद में देखेंगे। और बहुत बार ऐसा होता है इन स्कीम्स के इंप्लीमेंटेशन में करप्शन आ जाता है, ढंग से ये स्कीम्स इंप्लीमेंट भी नहीं होती, ब्यूरोक्रेट्स पैसा खा जाते हैं। इसका कंक्लूजन आप दीजिए, कंक्लूजन में आप क्या लिखोगे। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डेट है 24 जुलाई और काफ़ी सारे आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करेंगे। महान पावर बनने के रास्ते में इंडिया के सामने क्या डिलेमास हैं वो हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद इंडिया की Mineral पोटेंशियल को अचीव करने से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे एआई से संबंधित आर्टिकल है, यूसीसी से संबंधित आर्टिकल है। देखो एक चीज आपको बता दूं, आर्टिकल्स के सिलेक्शन में मैं बहुत टाइम इन्वेस्ट करता हूं। दो तीन दिन पहले ना एक डेटा से संबंधित आर्टिकल आया था, शायद वो बच्चा रेगुलर नहीं होगा, उसने बोला कि सर ये डेटा वाला आर्टिकल हमने कवर नहीं किया। देखो पहली तो चीज़ डेटा प्रोटेक्शन वाला ना बिल आने वाला है, वो बिल पास होगा तभी वो इंपॉर्टेंट इशू बनेगा। बिल से पहले ना लोबिंग चलती है, बहुत सारे आर्टिकल्स आते हैं, सिर्फ स्पेकुलेशन होता है, कोई फायदा नहीं है। पीएचडी करने की जरूरत नहीं है, सारे के सारे आर्टिकल्स हैं। मैं आर्टिकल्स का सिलेक्शन ऐसे करता हूं ज़्यादा से ज़्यादा इश्यूज कवर हों, चाहे वो किसी भी न्यूज़पेपर से कवर हो। मेन ऑब्जेक्टिव होता है जितना भी आपका सिलेबस है ना, सिलेबस से संबंधित जो भी करंट में चल रहा है ना वो आपका कवर हो। पूरे सिलेबस को मैं टच करना चाहता हूं ताकि एग्जाम में आपको कोई भी ऐसा करंट अफेयर ना मिले किसी टॉपिक से संबंधित जो रह गया हो। ये हिंदू हिंदू के भरोसे नहीं रहते हम कि हाँ भाई हिंदू तो सिर्फ एक बेस है दिखाने के लिए है, चाहे इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल हो, टाइम्स ऑफ इंडिया का हो, ट्रिब्यून का हो। मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि सारा का सारा जो सिलेबस है ना उसका करंट एक बार टच हो जाए, आपका मेंस जबरदस्त ढंग से तैयार हो जाए इस सेशन की बदौलत। तो चलिए अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। जब देखो इंडिया यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट मांगता है ना, तो कुछ लोग बोलते हैं पहले इंडिया को अपनी सड़कों पर गड्ढे भरने चाहिए। जब इंडिया मार्स पर रॉकेट भेजने की बात करता है तो कुछ लोग बोलते हैं कि पहले आप अपने देश की गरीबी खत्म कर लो, बाद में आप मार्स पे रॉकेट भेजना। ये जो आर्टिकल है ये फोकस करता है इंडिया की जो इच्छा है ना ग्रेट पावर बनने की, उसमें क्या डिलेमाज हैं।
मतलब डिलेमास मतलब जब आपको दो डिफिकल्ट रास्तों में से एक को चूज करना पड़ता है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। चलिए एक इंटरेस्टिंग स्टोरी स्टार्ट करते हैं। साल 1991, उस समय इंडिया कमजोर और गरीब था, काफी तरह की प्रॉब्लम से घिरा हुआ था। यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ, इंडिया ने एक इंपॉर्टेंट साथी खो दिया जो मुश्किल समय में इंडिया की मदद किया करता था। और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की तो आप बात ही मत कीजिए, बिल्कुल खाली, सिर्फ 5.8 बिलियन डॉलर्स हैं। जरूरी वस्तुएं इंपोर्ट करने के लिए इंडिया के पास डॉलर्स नहीं थे। जो सिचुएशन आज के समय में श्रीलंका और पाकिस्तान की है, ठीक वैसी ही सिचुएशन इंडिया की थी। पॉपुलेशन कितनी? 846 मिलियन, 50% से ज़्यादा लोग गरीबी रेखा के नीचे। पाकिस्तान के साथ युद्ध का खतरा मंडरा रहा था और कश्मीर में इंसर्जेंसी बिल्कुल पीक पर थी। यूएस बार बार इंडिया और पाकिस्तान पर नजर रखे हुए था, कहीं ये दो देश न्यूक्लियर वेपन्स ना हासिल कर लें। इसी वजह से यूएस अपने रिप्रेजेंटेटिव को, अपने डिप्लोमेट्स को समय समय पर इंडिया में भेजता रहता था, इंडिया को एडवाइस देने के लिए, काउंसल करने के लिए, डराने के लिए, धमकाने के लिए कि अगर आपने न्यूक्लियर वेपन हासिल किए तो इसकी कीमत आपको चुकानी पड़ेगी। अब आइए 2023 में आइए, इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में पैसा कितना? 600 बिलियन डॉलर्स। आज पाकिस्तान से इंडिया को युद्ध का कोई खतरा नहीं है, पाकिस्तान पे तो इंडिया ध्यान भी नहीं देता है। जी हाँ, चाइना के साथ टेंशन्स हैं, लेकिन फिर भी इंडिया उसकी तैयारी किए हुए हैं। हर प्रकार की तैयारी इंडिया ने कर रखी है चाइना से निपटने के लिए। 1991 में जो एलपीजी रिफॉर्म्स इंडिया में आए थे ना, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, उसका फायदा इंडिया को हुआ। उस समय इंडिया ने जो काफी चीजों में इन्वेस्टमेंट करी ना, उसका फायदा इंडिया को हुआ। काफी समय तक इंडिया की इकोनॉमी की ग्रोथ रेट काफी ज्यादा रही। आज के समय में इंडिया की जो इकोनॉमी है दुनिया की पांचवें नंबर पर सबसे बड़ी इकोनॉमी है। जल्द ही इंडिया की नॉमिनल जीडीपी का साइज हो जाएगा 4 ट्रिलियन डॉलर्स। आज इंडिया की जो मिलिट्री है वर्ल्ड की सबसे बड़ी मिलिट्रीज में से एक है। 100 से ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स इंडिया के पास हैं। यूएस आज के समय में इंडिया का क्लोज मित्र है, काफी गहरा मित्र है। उस समय यूएस के साथ इंडिया के रिश्ते अच्छे नहीं थे। मतलब जो इन्वेस्टमेंट इंडिया ने की उस समय 1991 के बाद में, उसका इंपैक्ट आज देखने को मिल रहा है, उसके फ्रूट्स, उसका फायदा आज इंडिया को देखने को मिल रहा है। आज देखो इंडिया एक इंपॉर्टेंट स्विंग पावर है। जैसे देखो अक्सर घरों में होता है, मान लीजिए मम्मी और पापा दोनों की इक्वल चलती है, लेकिन बेटी का नाम है निशा, अब किसी फैसले पर डिस्प्यूट हो गया तो पेरेंट्स पूछते हैं निशा से आप किस साइड हो, निशा बोलती है मैं मम्मी की साइड हूं। तो देखो वही फैसला होता है, वही ग्रुप पावरफुल हो जाता है। उसी प्रकार से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में इंडिया निशा की तरह है। जिस साइड इंडिया होगा, यूएस की साइड होगा तो यूएसए का ग्रुप और पावरफुल हो जाएगा, रशिया की साइड इंडिया जाएगा तो रशिया का ग्रुप मजबूत होगा। तो इसीलिए ना यूएसए और रशिया दोनों चाहते हैं कि इंडिया हमारी साइड आए। इंडिया अभी ये बात सही है यूएसए की तरफ थोड़ा ज़्यादा इंक्लाइंड है अगर पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखें, बट रशिया के साथ इंडिया के रिलेशंस अभी भी ठीक हैं। आज के समय में इंडिया की जो लैंग्वेज है ना, भाषा है ना इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, वो मीडिएशन वाली है। मतलब इंडिया हमेशा पीस की बात करता है, मीडिएशन की बात करता है। बहुत स्ट्रोंग मांग चल रही है कि यूक्रेन के इशू पर इंडिया मीडिएट करवाने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करे, शांति करवाने में, दोनों देशों में सुलह करवाने में इंडिया इंपॉर्टेंट रोल प्ले करे। आज के समय में इंडिया काफी सीरियस इश्यूज पर मीडिएशन करवा सकता है। एक तरफ नॉर्थ और साउथ के बीच में, नॉर्थ साउथ मतलब डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच में काफी सारे इश्यूज को लेके जो टकराव रहता है ना, जैसे क्लाइमेट चेंज है। दूसरी तरफ ईस्ट और वेस्ट के बीच में भी इंडिया मीडिएशन का काम करवा सकता है। वेस्ट मतलब यूएसए, यूरोप के देश, और ईस्ट मतलब रशिया और रशिया के मित्र देश। ये टर्म ज्यादा इस्तेमाल होती थी कोल्ड वार के दौरान। वेस्ट मतलब कैपिटलिस्ट वाले कंट्रीज और ईस्ट मतलब कम्युनिस्ट कंट्रीज। आज के समय में ये टर्म उतनी रेलेवेंट नहीं है। समझने के लिए आप समझिए, रशिया और यूएसए के बीच में मीडिएशन करवा सकता है इंडिया, अभी इंडिया का इतना कद है। लेकिन देखो, लेकिन देखो पिछले 30 सालों में इंडिया काफी पावरफुल हुआ है, ये बात सच है। बट एक बात बताइए, आज भी इंडिया की पर कैपिटा इनकम कितनी है? सिर्फ और सिर्फ उन्नीस सौ सैंतालीस डॉलर्स। ये 2021 का आंकड़ा है। हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश, बांग्लादेश की भी पर कैपिटा इनकम जो है वो हमसे ज्यादा है। कितनी? दो हज़ार दो सौ सत्ताईस डॉलर्स। बांग्लादेश की मिलिट्री आज के समय में 40वें नंबर पे सबसे बड़ी मिलिट्री है। बांग्लादेश की जीडीपी आज के समय में इंडिया से काफी छोटी है। देखो दो पॉइंट्स आप यहां पे ड्रा कर सकते हो। पहली चीज, अगर कोई देश पावरफुल है, उसकी इकोनॉमी का साइज बढ़िया बड़ा है, उसकी मिलिट्री का साइज बड़ा है, तो कोई जरूरी नहीं उस देश में सिटीजन्स का भी वेलबींग होगा। जैसे इंडिया है, इंडिया में मिलिट्री का साइज बड़ा, इकोनॉमी का साइज बड़ा, लेकिन पर कैपिटा इनकम काफी कम। तो यह पहला पॉइंट आप ड्रा कर सकते हो कि इकोनॉमी का साइज, मिलिट्री का साइज बड़ा होने से कोई जरूरी नहीं कि वहां पे लोग भी वेल ऑफ हों।
दूसरा पॉइंट आप यहां पे ये ड्रा कर सकते हो बांग्लादेश के कंटेक्स्ट से। हो सकता है किसी देश में पर कैपिटा इनकम ज्यादा हो, लेकिन कोई जरूरी नहीं उस देश की इकोनॉमी का साइज ज्यादा होगा, उस देश की मिलिट्री का साइज ज्यादा होगा, जैसे बांग्लादेश। तो ये पूरी स्टोरी सुनने के बाद में अभी आता है एक डिलेमा, मतलब दो रास्तों में से किसी एक रास्ते का चुनाव करना है। आप भी कमेंट बॉक्स में बताइए आप कौन से रास्ते पे जाना पसंद करोगे। देखो, हमने अभी समझ लिया कि इंडिया अपने आप को एसर्ट कर रहा है ग्लोबल पावर की तरह पे, डेवलप कंट्री इंडिया बनना चाहता है, सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट चाहता है, विश्व गुरु इंडिया बनना चाहता है। दूसरी तरफ देखो, इंडिया के अंदर अभी रोड्स भी अच्छे नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, गवर्नेंस संबंधित बहुत सारे इश्यूज हैं, करप्शन है बहुत ज़्यादा। बेशक इंडिया की इकोनॉमी का साइज बड़ा हो, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पहले से अच्छा हुआ हो, आज भी बिना रिश्वत दिए नया बिजनेस स्टार्ट करना बहुत मुश्किल है। आज भी रीजन के नाम पे, कास्ट के नाम पे, एथनिसिटी के नाम पे, रिलीजन के नाम पे हमारे देश के लोग बटे हुए हैं। तो ऐसी सिचुएशन में दो रास्ते इंडिया की तरफ हैं। एक तरफ इंडिया को गरीबी दूर करनी चाहिए, ये सब जो इश्यूज हमने अभी डिस्कस किए इनको ठीक करना चाहिए। दूसरा रास्ता नहीं, इंडिया को पावरफुल कंट्री के तौर पे अपने आप को एसर्ट करना चाहिए, विश्व गुरु बनना चाहिए वर्ल्ड के दूसरे देशों का। आपको क्या लगता है दोनों में से कौन सा रास्ता ठीक है? गरीबी ठीक करे या फिर विश्व गुरु बने, खड्डे ठीक करे या फिर मार्स पे जाए? देखो, इसका आंसर ये है, पहली तो चीज आप इस चीज को ना बाइनरी में मत देखो, या ये या ये। किसने कहा कि दोनों में से एक ही काम करना है? आज देखो इंडिया का जो स्टेटस है वर्ल्ड में अगर इंक्रीज हुआ है तो उस स्टेटस का इंडिया फायदा उठाए देश में गरीबी खत्म करने के लिए। देखो, एक सिंपल कहावत है, अगर आप रूल बना नहीं रहे हो ना तो इसका मतलब आप दूसरों के बनाए हुए रूल्स को फॉलो कर रहे हो। मान लीजिए आज इंडिया अपने आप को ग्लोबल पॉलिटिक्स में असर्ट करना छोड़ दे, चुपचाप बैठ जाए, तो रूल्स तो बनेंगे, लेकिन उन रूल्स को बनाने में इंडिया शामिल नहीं होगा और जो रूल्स बनेंगे वो इंडिया के खिलाफ बनेंगे। इससे अच्छा तो यही है ना कि ग्लोबल पॉलिटिक्स में जो रूल बने वर्ल्ड को चलाने के लिए, उसमें इंडिया अपना रोल प्ले करे, उसमें इंडिया अपनी भूमिका निभाए, ताकि रूल्स ऐसे बने जो इंडिया के हित में हो, रूल्स ऐसे बने जिससे इंडिया की गरीबी खत्म हो, रूल्स ऐसे बने जिससे इंडिया की इकोनॉमी का फायदा हो। समझ गए? ये आंसर है।
कि इंडिया को ग्लोबल पॉलिटिक्स में अपने आप को एसर्ट करना चाहिए, लेकिन इस उद्देश्य के साथ कि हमारी जो डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हों। देखो वैसे सरकार ना फॉरेन पॉलिसी पे इतना ध्यान नहीं देती है। मैं आपको आंकड़ा दिखाता हूं। सरकार ने बहुत कम बजट एलोकेट किया है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के लिए पिछले चार पांच सालों में, सिर्फ 0.44%। जबकि देखो इंडिया का स्टेटस जिस हिसाब से ग्लोबल पॉलिटिक्स में इंक्रीज हुआ है ना, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर को के लिए ज्यादा बजट एलोकेट होना चाहिए था, लेकिन नहीं। फॉरेन पॉलिसी कौन चलाता है? करियर ब्यूरोक्रेट्स, मतलब जो इंडियन फॉरेन सर्विस के ऑफिसर हैं वो चलाते हैं। उनमें रिस्क टेकिंग एपिटाइट बहुत कम होता है, मतलब पुराने ढर्रे पे वो चल रहे होते हैं। जिस हिसाब से इंडिया की फॉरेन पॉलिसी रही है पिछले कुछ सालों में, उसी प्रकार की सोच हो जाती है करियर ब्यूरोक्रेट्स की, वो कुछ नया नहीं सोच पाते, आउट ऑफ बॉक्स नहीं सोच पाते। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं जो इंडिया फेस करता है अपनी फॉरेन पॉलिसी मेकिंग में। सरकार को चाहिए कि सरकार इन प्रॉब्लम्स को एड्रेस करे। फॉरेन पॉलिसी हमारी अच्छी होगी, स्टाफ पावरफुल होगा, पोस्ट वैकेंट नहीं होंगी, बजट ज्यादा एलोकेट होगा, तभी तो इंडिया अपने आप को ग्लोबल पॉलिटिक्स में एक मजबूत और पावरफुल कंट्री के तौर पे असर्ट कर सकता है। समझ गए? तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के माइनिंग पोटेंशियल से संबंधित है। इंडिया देखो वर्ल्ड का मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाहता है। बहुत सारी कंपनीज कोविड नाइन्टीन की महामारी के बाद चाइना से रीलोकेट होना चाहती हैं और इंडिया उनके लिए एक बेहतर ऑप्शन है। बट देखो अगर इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है ना वर्ल्ड का, तो मिनरल्स की आवश्यकता है। मिनरल्स का इस्तेमाल होता है देश की अलग-अलग सेक्टर्स में, जैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर में, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की इंडस्ट्री में, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में, ऑलमोस्ट हर एक सेक्टर में मिनरल्स का इस्तेमाल होता है। और अभी देखो बहुत सारे मिनरल्स इंडिया को ना इंपोर्ट करने पड़ते हैं और इंडिया का तो अपना अलग से ऑब्जेक्टिव है आत्मनिर्भर भारत, यानी भारत को आत्मनिर्भर बनाना है, इंपोर्ट पे जो डिपेंडेंसी है ना वो खत्म करनी है। धरती की गोद में बहुत सारे मिनरल्स मिलते हैं वर्ल्ड के अलग-अलग इलाकों में, इंडिया में भी मिलते हैं, बट उनको खोजना पड़ता है और खोज के धरती की गोद से निकालना पड़ता है, जो कि आसान काम नहीं है। अब एक टाइमलाइन के माध्यम से आपको बताता हूं। टाइमलाइन के माध्यम से आपको बिल्कुल आपके माइंड में प्रिंट हो जाएगा, बाद में याद रखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में हमारे देश में एलपीजी रिफॉर्म्स आए। उससे पहले तो मिनरल्स की जो एक्सप्लोरेशन है वो सिर्फ पब्लिक सेक्टर किया करता था, लेकिन एलपीजी रिफॉर्म आने के बाद सरकार ने इसे ओपन कर दिया प्राइवेट सेक्टर के लिए।
उन्नीस सौ तिरानवे में एक नेशनल Mineral पॉलिसी आई थी, इसमें प्राइवेट सेक्टर को अलाउ किया गया था कि आप भी कीजिए मिनरल्स की एक्सप्लोरेशन, मतलब मिनरल्स ढूंढिए हमारे देश में। बड़ी बड़ी वर्ल्ड की कंपनीज आई थी जैसे De Beers, Rio Tinto, Anglo American group. और उस समय पॉलिसी ये थी first come first serve basis वाली, मतलब जो पहले आएगा उसे ही हम एक्सप्लोर करने की, मिनरल्स ढूंढने की और उसके बाद माइनिंग करने की इजाजत दे देंगे। कई सालों तक देखो यही पॉलिसी चलती रही, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, जो पहले हमसे मांगेगा उसी को हम लाइसेंस दे देंगे। बट ना सुप्रीम कोर्ट ने 2012 में यह बोला, अरे भैया ये पॉलिसी गलत है, first serve first come first come first serve वाली, इसमें तो करप्शन के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। किसी ने सरकार के पास लाइसेंस के लिए अप्लाई किया, सरकार झूठ बोल देगी, आपसे पहले कोई और कर चुका है, सरकार इसमें अपनों को ही लाइसेंस दे सकती है और उनको माइनिंग करने का हक मिल जाएगा, वो कंपनी करोड़ों रुपए कमाएगी, और जो कंपनी सरकार की चहेती नहीं है सरकार उसे मना कर देगी। समझ गए? तो करप्शन की शिकायतें थी, सुप्रीम कोर्ट ने इस पॉलिसी को बंद करने का आदेश दिया। 2015 में mine and minerals amendment act 2015 आया, इसमें फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली पॉलिसी को खत्म कर दिया गया और Mineral एलोकेशन होने लगा बोली के आधार पे, जो जैसी बोली लगाएगा उसी के हिसाब से उसको Mineral एलोकेशन के लिए लैंड मिलेगा। फिर 2015 आया, 2015 में सरकार ने नेशनल Mineral एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट बनाया। इस ट्रस्ट को काम दिया गया था कि आप हेल्प कीजिए प्राइवेट सेक्टर की, उसको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कीजिए, टेक्निकल एक्सपर्टीज प्रोवाइड कीजिए, ताकि उनका इंटरेस्ट जगे माइनिंग में और एक्सप्लोरेशन में। एक्सप्लोरेशन मतलब मिनरल्स को ढूंढना और माइनिंग मतलब ढूंढने के बाद उसे निकालना। बट देखो ये ट्रस्ट ना कुछ खास काम नहीं कर सका, प्राइवेट सेक्टर अट्रैक्ट नहीं हुआ इस ट्रस्ट के प्रति, क्योंकि ना उस समय एक दिक्कत थी। दिक्कत ये थी, सरकार कहती है ये ट्रस्ट आपकी हेल्प करेगा, बट अगर आपने एक बार मिनरल्स ढूंढ भी लिए ना तो कोई जरूरी नहीं है आपको लाइसेंस मिलेगा माइनिंग करने के लिए। एक बार आपने एक्सप्लोर कर लिया तो माइनिंग के लिए आपको अलग से लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। ये कमी थी। फिर फरवरी में माइनिंग मिनिस्ट्री ने एक प्रपोजल रखा एक्सप्लोरेशन लाइसेंस का, ताकि जो क्रिटिकल मिनरल्स है, 30 क्रिटिकल मिनरल्स जिनका इस्तेमाल होता है देश की सिक्योरिटी के लिए, देश की इकोनॉमी को आगे ले जाने के लिए जो जरूरी मिनरल्स हैं जैसे कोबाल्ट, लिथियम, ये सब, इनकी एक्सप्लोरेशन के लिए ऑक्शनिंग होगी। जैसे मान लीजिए कोई भी कंपनी 5 साल के लिए बोल सकती है कि मैं इस एरिया में मिनरल्स को खोजूंगी और अगर मुझे मिनरल्स मिल गए तो फिर मुझे वहां पे माइनिंग का भी राइट मिलेगा क्योंकि मैंने खोजे हैं। ऐसा कंपोजिट लाइसेंस का प्रोविजन सरकार लेकर आई।
जो एक्सप्लोर करेगा उसे माइनिंग का भी अधिकार मिलेगा। पहले ये कमी थी 2015 के रूल में, इसलिए सरकार ने इस कमी को सुधारा कि जो ढूंढेगा उसे माइनिंग करने का अधिकार भी मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूं, डीप सीटेड मिनरल्स कौन से होते हैं? क्रिटिकल मिनरल्स तो मैंने आपको बता दिया जो देश की सिक्योरिटी के लिए, इकोनॉमी के लिए जरूरी है। डीप सीटेड मिनरल्स कौन से होते हैं? देखो डीप सीटेड मिनरल्स वो होते हैं जो धरती से ना काफी नीचे डीप जाके मिलते हैं, बहुत नीचे जाके मिलते हैं। जैसे गोल्ड है, आयरन है, इनको धरती से निकालना आसान काम नहीं होता, बहुत चैलेंजेस होता है, चैलेंजिंग होता है और कॉस्ट भी ज़्यादा आती है। ये हैं डीप सीटेड Mineral. अभी देखो माइनिंग सेक्टर से संबंधित कुछ डेटा आप ध्यान में रख लीजिए, आंसर राइटिंग में बहुत ज़्यादा काम आएगा। माइनिंग सेक्टर हमारे देश में कितने लोगों को रोजगार प्रोवाइड करता है? डायरेक्टली तो देखो 11 मिलियन लोगों को और इनडायरेक्टली 55 मिलियन लोगों को। इंडिया में आयरन और प्रोडक्शन जो जित-, जितना होता है ना, इस मामले में इंडिया वर्ल्ड में चौथे नंबर पे है, 2021 का ये डेटा है। कोल प्रोडक्शन के मामले में इंडिया दूसरे नंबर पे, कंबाइंड एल्यूमिनियम प्रोडक्शन के मामले में इंडिया दूसरे नंबर पे, कितना 4.1 मैट्रिक टन पर एनम। मिनरल्स की डिमांड 2023 में और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, 3%। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिफिकेशन हो रहा है, आपको पता है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो गए, सोलर मॉड्यूल्स हो गए, ग्रीन एनर्जी की तरफ हम ट्रांजिशन कर रहे हैं, विंड एनर्जी है, हर प्रकार की एनर्जी जो है वहां पे इन मिनरल्स की आवश्यकता है एनर्जी प्रोडक्शन में। स्टील और एल्यूमिनियम के प्रोडक्शन के मामले में इंडिया के पास एडवांटेज है, कन्वर्जन कॉस्ट कम है। कन्वर्जन कॉस्ट मतलब रॉ मटेरियल को फाइनल रेडीमेड प्रोडक्ट में तब्दील करना, ये जो प्रोसेस है ना इसमें कम खर्चा आता है इंडिया में क्योंकि लेबर सस्ती है, समझ गए। एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटी इंडिया के पास काफी है क्योंकि इंडिया की लोकेशन काफी अच्छी है, बीचों बीच इंडिया वेस्टर्न कंट्रीज में भी एक्सपोर्ट कर सकता है, इतना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं आएगा, और ईस्टर्न कंट्रीज को भी, यानी हमारे ईस्ट में जो एशियन कंट्रीज हैं उनको भी। कुछ चैलेंजेस हैं, रेगुलेटरी हर्डल्स, जैसे देखो अभी ना इंडिया किसी को माइनिंग के लिए लीज पे देता है ना किसी कंपनी को को, कोई एरिया, सिर्फ 10 किलोमीटर स्क्वायर वाला देता है, समझ गए, ज्यादा बड़ा एरिया लीज के, लीज पे नहीं देता। तो बड़ी कंपनीज के लिए थोड़ा डिसएडवांटेज है, उनको लगता है क्या यार इतने छोटे मोटे एरिया के लिए क्या ही जाएं। नेक्स्ट है inadequate mineral exploration. Deep seated minerals, वो मिनरल्स जो धरती से काफी नीचे से निकाले जाते हैं, उनको एक्सप्लोर करने के लिए कम कंपनी सामने आती है क्योंकि खर्चा बहुत ज्यादा लगता है। अभी इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंट है इंडिया, जितना मिनरल्स की आवश्यकता है ना उसका एक चौथाई तो देखो इंडिया इंपोर्ट करता है। दो हज़ार इक्कीस बीस में, इक्कीस बाईस में इंडिया का जो इंपोर्ट बिल था मिनरल्स का एक सौ सत्तावन बिलियन डॉलर्स का था। और आयरन और बॉक्साइट ये डबल टैक्सेशन फेस करते हैं, रॉयल्टी के ऊपर फिर से रॉयल्टी लगती है। लास्ट में सजेशंस हैं क्या करना चाहिए।
डोमेस्टिक एक्सप्लोरेशन को इंसेंटिवाइज करो, मतलब छोटी छोटी कंपनीज को भी ना इंसेंटिवाइज करो कि वो मिनरल्स एक्सप्लोर करें, खोजें, इंसेंटिवाइज करो, उन्हें कुछ फायदा हो तभी वो एक्सप्लोर करने के लिए आएंगी। शिफ्ट इन एक्सप्लोरेशन मॉडल, ये वही पॉइंट है जो मैंने अभी बोल दिया। ऊपर वाले पॉइंट में तो ये सारी बातें बोलते हैं, जैसे तीस जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं जो सरकार ने अनाउंस किए हैं उस पर ज़्यादा फोकस किया जाए, वो ग्रीन टेक्नोलॉजी मैन्युफैक्चरिंग के लिए ज़रूरी है। और 2070 तक अगर इंडिया को नेट जीरो कार्बन स्टेटस हासिल करना है तो इन क्रिटिकल मिनरल्स के इंडिया को बहुत आवश्यकता है। प्राइवेट कंपनीज को एंकरेज किया जाए कि वो नॉन एटॉमिक मिनरल्स को एक्सप्लोर करें। नॉन एटॉमिक मिनरल्स में वो सारे मिनरल्स आ जाते हैं जिनकी एटॉमिक एनर्जी में एप्लीकेशन नहीं है। एटॉमिक एनर्जी वाले जो मिनरल्स हैं ना वो सिर्फ सरकार के लिए रिजर्व्ड होते हैं, लेकिन बाकी मिनरल्स सारे के सारे ओपन कर दे सरकार, ताकि प्राइवेट कंपनीज इन्हें एक्सप्लोर कर सकें। और जो रेगुलेटरी बॉडी है माइनिंग के लिए वो इंडिपेंडेंट ढंग से इम्पार्शियल होकर काम करे, किसी को स्पेशल तवज्जो या फिर प्रिविलेज नहीं दी जाए, स्पेशल ट्रीटमेंट ना दी जाए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया देश में माइनिंग सेक्टर के पोटेंशियल से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद देखो एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट कंटेक्स्ट का, बीडाक्विलिन के बारे में। बीडाली बीडाक्विलिन क्या है? ये देखो एक ड्रग है जो ड्रग रेसिस्टेंट टीबी के इलाज में काम आती है। बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है ये। और कौन सी कंपनी की ड्रग है ये? जॉनसन एंड जॉनसन, जिसका बेबी शैम्पू आता है ना, हाँ वही कंपनी है ये। अब देखो ये बीडाक्विलिन ड्रग जो है ना महंगी है। पेटेंट किसके पास है? जॉनसन एंड जॉनसन के पास में। अच्छी चीज ये है अभी ना पेटेंट एक्सपायर हो रहा है बीडाक्विलिन ड्रग का, और एक बार ड्रग पेटेंट एक्सपायर हो गया एक बार तो उसके बाद आपको पता है जो जेनरिक कंपनीज है ना वो भी इस ड्रग को मैन्युफैक्चर कर सकती हैं, और जो जेनरिक ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो सस्ता ड्रग को बेचेंगी जेनरिक ड्रग्स के तौर पे। तो सस्ता ये ड्रग अगर बिकेगा तो ज़्यादा ईजिली अफोर्डेबल होगा, ज़्यादा लोग इसे एक्सेस कर पाएंगे। ये एक इंपॉर्टेंट इवेंट होगा टीबी को ख़त्म करने में। समझ गए, ये सारा बैकग्राउंड है। बट ना जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी जिसने ये ड्रग डेवलप की थी कुछ फिलेंथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशंस के सहयोग से, वो बहुत चालाकी कर रही है। उसने ना इसी ड्रग के लिए एक सेकेंडरी पेटेंट के लिए अप्लाई कर दिया है 66 लो और मिडिल इनकम कंट्रीज में।
जैसे कुछ ड्रग कंपनीज होती है ना जो एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट चाहती हैं, उसका पेटेंट पीरियड खत्म भी हो गया तो वो किसी ना किसी बहाने से फिर से पेटेंट हासिल करने की कोशिश करते हैं। बहाना ये होता है जैसे कुछ नई डिस्कवरी हुई है इस ड्रग की, कुछ पहले कमियां थी वो कमियां हमने दूर की हैं, ये नया ड्रग है, तो ऐसे कारणों के, ऐसे कारण देके, ऐसे रीजंस देके फिर से पेटेंट हासिल करने की कोशिश की जाती है। पहले वाला पेटेंट एक्सपायर होने के बाद इस चीज को कहा जाता है एवरग्रीनिंग ऑफ पेटेंट्स। तो जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी ना छियासठ देशों में फिर से इसी ड्रग के लिए पेटेंट हासिल कर रही हैं। इंडिया ने तो मना कर दिया, इंडिया की जो ड्रग रेगुलेटरिंग अथॉरिटी है ना, उन्होंने बोला भागो यहां से, नहीं देते हम आपको पेटेंट फिर से। और इंडिया का तो देखो मना करना मनता भी था, क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा टीबी के जो केसेस हैं ना इंडिया में ही हैं। लेकिन एक चिंता की बात पता है क्या है? चिंता की बात यह है, कुछ गरीब देशों में ये जेनरिक ड्रग नहीं अवेलेबल हो पाएगी, ये चिंता की बात है। तो बड़ी कंपनीज किस प्रकार से सिर्फ अपना प्रॉफिट सोचती हैं और कितने लोगों की जान चली जाती है टीबी की वजह से, उस पर वो ध्यान नहीं देती। ये एक बड़ा क्वेश्चन है। एथिक्स में भी आप इस एग्जाम्पल को इस्तेमाल कर सकते हो। और इंडिया के लिए काफ़ी ऐतिहासिक डे जब इंडिया के पेटेंट ऑफिस ने, पहले मैंने ड्रग रेगुलेटरिंग अथॉरिटी बोला ना, नहीं, इंडिया के पेटेंट ऑफिस ने रिजेक्ट कर दिया जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी के सेकेंडरी पेटेंट को, बोला नहीं हम नहीं देंगे, हम चाहते हैं ये ड्रग हमारे देश में सस्ती उपलब्ध हो। आपने पहली बार जब आपको पेटेंट मिला था अच्छा खासा पैसा आपने कमा लिया। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। अब आज का क्वेश्चन आप देख लीजिए, एथिक्स से हम शुरुआत कर रहे हैं। मैंने आपको बताया था लास्ट वीक कि डेली बेसिस पे हम एक क्वेश्चन और उसका आंसर भी डिस्कस करेंगे। तो आज से एथिक्स से शुरुआत कर रहे हैं। क्वेश्चन ये है, वीडियो को पॉज करके आप ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन देखो ये है, विजडम देखो, बुद्धिमत्ता यानी विजडम इसी चीज में है। आपको ये पता होना चाहिए किस चीज पे आपको ध्यान देना है और किस चीज को आपको इग्नोर करना है। वो सिविल सर्वेंट्स जो जरूरी चीजों पे ध्यान नहीं देते लेकिन छोटे-छोटे इश्यूज पे अपनी सारी एनर्जी और टाइम इन्वेस्ट करते हैं, तो इससे होता क्या है, गुड गवर्नेंस प्रभावित होती है। ये क्वेश्चन है, इसको आपको क्रिटिकली इवेल्युएट करना है। तो शुरुआत में देखो आप विजडम के मतलब के बारे में बताओगे, इसे रिलेट करोगे सिविल सर्विसेज से। उसके बाद ये जो बात बोली गई है ना क्वेश्चन में, इसको आप सब्सटेंशिएट करोगे अलग-अलग एग्जाम्पल्स के साथ में, बताओगे कि कैसे सिविल सर्वेंट जब ध्यान नहीं देता जरूरी चीजों पे तो कैसे इंक्लूसिव डेवलपमेंट नहीं आ पाती। फिर सबसे लास्ट में आप कंक्लूजन दोगे, सिग्निफिकेंस क्या है कोर इश्यूज पे फोकस करने की। सबसे पहले विजडम, देखो सिविल सर्विसेज में विजडम का मतलब है यह पता होना चाहिए कि किस पे ध्यान देना है, किसको इग्नोर करना है। एक फेमस कोट है ना, चूज your battles.
अपनी बैटल्स चूज करो। जैसे एक कहावत यह भी है कि अगर आप गली में जा रहे हो, हर भौंकते हुए कुत्ते पे ध्यान दोगे ना तो तो आप कभी अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच ही नहीं सकोगे। समझ गए? तो ऑलवेज चूज योर बैटल्स, बड़ा पिक्चर सोचो। ये देखो आपके लिए भी एप्लीकेबल होता है। जैसे देखो आचार्य चाणक्य ने ना चंद्रगुप्त मौर्य को एडवाइस किया था कि आप छोटी-छोटी चीजों पर मत ध्यान दो, आपका एम होना चाहिए कैसे भी करके राज हासिल करना है, राज्य हासिल करना है। अगर आप छोटी-छोटी चीजों पर ध्यान दोगे तो आप राज्य हासिल नहीं कर सकोगे। अब एग्जाम्पल्स देखिए इसका सिविल सर्विसेज में। जैसे देखो ऑफिसर के पास में एक फाइल आई, कोई कमेटी की रिपोर्ट आई, ऑफिसर फॉर्मेटिंग पे ज़्यादा ध्यान दे रहा है। हालांकि देखो फॉर्मेटिंग भी जरूरी होती है, बट ऑफिसर का आधे से ज़्यादा ध्यान तो फॉर्मेटिंग पे है कि आपने फॉन्ट 10 लिख लिया और आपने गलतियां कर दी, दो तीन जगह स्पेलिंग मिस्टेक है। अगर देखो ऑफिसर इन चीज़ों पर ध्यान दे रहा है लेकिन उस चीज़ पे ध्यान नहीं दे रहा है जो रिकमेंडेशंस आई हैं, रिसोर्सेज का जो क्रंच है जिसकी वजह से प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ सकती है, पब्लिक हेल्थ सिस्टम खराब हो सकता है, लोगों तक बेसिक एमिनिटीज़ नहीं पहुंचेंगी, उस पर ध्यान नहीं दे रहा है ऑफिसर, लेकिन फाइल की फॉर्मेटिंग पे ध्यान दे रहा है। तो ये जस्टिस की प्रकाष्ठा हुई या नहीं हुई? पुलिस वाले अपनी एनर्जी लगाते हैं भैंस को ढूंढने में, भैंस चोरी हो जाती है उसको ढूंढने में। नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज है ना, मूवी है, पता नहीं सीरीज है, कटल चोरी हो जाता है, पुलिस वाले कटल चोर को ढूंढने लगते हैं। तो ये क्या है? ये जस्टिस की प्रकाष्ठा है, क्योंकि वही पुलिस जो कटल चोरी पर ध्यान दे रही है या किसी और चीज पे ध्यान देती तो न जाने कितने लोगों को जस्टिस प्रोवाइड करती। तो ये एग्जाम्पल्स आप दे सकते हो। कैसे पता होना चाहिए? देखो वैसे तो ज़्यादा से ज़्यादा एसओपीज होनी चाहिए ऑफिसर के लिए, लेकिन फिर भी ऑफिसर के लिए तो आपको पता है डिस्क्रिशन होती ही है। हर चीज़ के लिए आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं इंप्लीमेंट कर सकते, तो ऐसी ट्रेनिंग होनी चाहिए ऑफिसर्स की, उसे पता लगे किस चीज़ पे ध्यान देना है, किस चीज़ पे ध्यान नहीं देना है। लास्ट में कंक्लूजन में आप कह सकते हो कि देखो जो पेरिफेरल इश्यूज है ना, जो छोटे-मोटे इश्यूज हैं, ऐसा नहीं है कि उनको ऑफिसर इग्नोर कर दे, लेकिन जितनी इंपॉर्टेंस उनको चाहिए ना सिर्फ उतनी इंपॉर्टेंस दे। कटहल चोरी हुई है वो भी गलत बात है, लेकिन प्रायोरिटी तो सेट होनी चाहिए ना। प्रायोरिटीज हैं क्या? क्राइम तो क्राइम है, कटहल चोरी भी क्राइम है, भैंस चोरी भी क्राइम है, बट अगर उसके अपेक्षाकृत कोई दूसरा बड़ा मामला है तो पहले उस पर ध्यान दे, बाद में भैंस चोरी या फिर कटहल चोरी पे ध्यान दे। ऐसा कंक्लूजन आप दे सकते हो। इसके बाद आज के जो एथिकल टर्म है वो भी डिस्कस कर लेते हैं। Integrity, it is the quality of being honest, having strong moral principles, unwilling to change.
देखो ये डेफिनेशन है, ये आप एग्जाम में लिख सकते हो, लेकिन एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी के बीच में क्या डिफरेंस है? मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं, आप दूसरे एग्जाम्पल्स दीजिएगा। मान लीजिए मैंने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ा, मैंने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ा और उसके बाद साफ-साफ बता दिया, किसी ने मेरे से पूछा, मैंने बिना झूठ बोले साफ बता दिया कि हाँ मैंने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ा था, तो मैं ऑनेस्ट हूं। बेशक मैंने कानून को तोड़ा लेकिन मैंने साफ बता दिया, ट्रूथफुल रहा मैं। लेकिन दूसरी तरफ मैं ट्रैफिक सिग्नल तोड़ूंगा ही नहीं किसी भी कीमत पे और तोड़ने के बारे में सोचूंगा ही नहीं। ये है इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी का मतलब होता है कि आप एथिकल और मोरल स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रहे हो, तब भी जब आपको कोई देख भी नहीं रहा है, आपको पता है कि सिग्नल पे कोई भी नहीं है, कोई पुलिसमैन नहीं है, अगर मैं चला भी जाऊंगा तो भी मुझे कोई फाइन नहीं लगेगा, कुछ भी नहीं, लेकिन फिर भी आप वहां पे मौजूद रहते हो, इंतजार करते हो ग्रीन लाइट का। इसका मतलब आपके अंदर इंटीग्रिटी है। समझ गए? इंटीग्रिटी मतलब आप जब एथिकल और मोरल प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हो, जब आपको कोई नहीं देख रहा है तब भी, तो आपके पास में इंटीग्रिटी है। और ऑनेस्टी मतलब आपने गलत काम किया लेकिन बता दिया, आप ट्रूथफुल रहे, तो ये ऑनेस्टी है। ये डिफरेंस है। ये बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप देख सकते हो। आप भी अपनी पर्सनल लाइफ में इंटीग्रिटी और ऑनेस्टी के बीच में डिफरेंस का एक एग्जाम्पल जरूर दीजिएगा। अब लास्ट में समरी के माध्यम से हम रिवाइज कर लेते हैं। शुरुआत में हमने आर्टिकल डिस्कस किया था इंडियन फॉरेन पॉलिसी से संबंधित। 1991 में इंडिया की हालत काफ़ी खस्ता थी, बट आज बहुत चेंज आ चुका है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में 600 बिलियन डॉलर्स, 4 ट्रिलियन डॉलर की नॉमिनल जीडीपी इंडिया जल्द ही हो जाएगा। गरीबी काफ़ी कम हुई है। आज इंडिया इंपॉर्टेंट स्विंग पावर है। वेस्ट और ईस्ट दोनों इंडिया को चाहता है, मतलब यूएस रशिया दोनों चाहते हैं। इंडिया मीडिएटर का काम कर सकता है। लेकिन देखो डोमेस्टिक चैलेंजेस भी हैं। आज भी पर कैपिटा इनकम काफ़ी कम है, गड्ढे भरे हुए हैं सड़कों पे, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी पुअर है। तो क्वेश्चन उठता है, क्या इंडिया को ग्लोबल पॉलिटिक्स में अपने आप को एसर्ट करना चाहिए या पहले गरीबी को मिटाने पे काम करना चाहिए? राइटर कहते हैं बाइनरी नहीं है, दोनों चीज़ों पे इंडिया साथ काम करे। ग्लोबल पॉलिटिक्स में इस प्रकार से अपने आप को एसर्ट करे कि रूल्स इंडिया के हिसाब से बने और इंडिया को फायदा हो, इंडिया से गरीबी दूर हो, इस प्रकार से इंडिया रूल्स बनाए। अगर इंडिया ग्लोबल पॉलिटिक्स में अपने आप को एसर्ट नहीं करेगा तो रूल्स इंडिया नहीं बनाएगा और इंडिया को नुकसान हो जाएगा। समझ गए? आज के समय में इंडिया की सरकार जो है वो फॉरेन पॉलिसी पर बहुत कम पैसा खर्च करती है, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के लिए बहुत कम पैसा है, करियर ब्यूरोक्रेट फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं, उनके लिए इंसेंटिव कम होता है, रिस्क लेने, रिस्क कम लेते हैं, इसलिए पॉलिसी पहले जैसी चली आ रही थी वैसे ही चलती रहती है। तो ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। ये दो क्वेश्चंस आज आपको अटेम्प्ट करने हैं, दोनों 250 वर्ड्स में। ये क्वेश्चन तो यूपीएससी ने 2021 में पूछा था, माइनिंग से संबंधित है। इसको आप थोड़ा ज्योग्राफी का एंगल दे के आंसर कीजिएगा, लेकिन आज जो हमने आर्टिकल डिस्कस किया है वो थोड़ा इकोनॉमिक एंगल पे ज़्यादा था।
ये क्वेश्चन आज आपको अटेम्प्ट करना है, इसी से संबंधित जो आर्टिकल हमने रिवाइज किया। तो आज के डिस्कशन में बस इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.